Hello everyone, welcome back on my YouTube channel. और आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे Grounds Of Divorce कि वाइफ और हस्बैंड दोनों कब एक दूसरे से डिवोर्स ले सकते हैं, सेपरेट हो सकते हैं, किन किन ग्राउंड्स के बेसिस पे, और वाइफ के पास कुछ एडिशनल भी ग्राउंड्स होते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम उन सारे ग्राउंड्स को पढ़ेंगे, जानेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो ये वर्ड है डिवोर्स, ये, ये एक लैटिन वर्ड है जो आया है डिवोटियम वर्ड से, जिसका मतलब होता है टू सेपरेट। डिवोर्स का मतलब होता है कि सेपरेशन होगा दोनों लोगों का, जो हस्बैंड वाइफ हैं दोनों सेपरेट होंगे। सेक्शन 14 में बताया गया है कि कब दो जो पार्टी है वो डिवोर्स फाइल कर सकते हैं। तो ऐसा माना जाता है कि शादी के 1 ईयर कंप्लीट होना चाहिए, मतलब शादी का 1 साल हो जाना चाहिए तभी ही डिवोर्स फाइल कर सकते हैं। लेकिन कुछ एक्सेप्शंस होते हैं, कुछ एक्सेप्शंस होते हैं उन केसेस में डिवोर्स ऐसा नहीं ज़रूरी होगा कि 1 साल होना चाहिए तभी डिवोर्स फाइल करेंगे। जैसे कि कोई बहुत ज़्यादा वायलेंस हो रहा है, हस्बैंड वाइफ दोनों एक दूसरे के ऊपर कर रहे हैं, तो वो एक ग्राउंड होगा कि 1 साल नहीं देखा जाएगा कि हुआ कि नहीं हुआ शादी का, डिवोर्स हो जाएगा। सेक्शन थर्टीन वन, सेक्शन 13(1 और 13(1 ए बताता है कि कुछ ग्राउंड्स अवेलेबल हैं जो हस्बैंड और वाइफ दोनों के पास, जो इन सेक्शंस में दिए गए हैं वो हस्बैंड और वाइफ दोनों उन ग्राउंड्स के बेसिस पे डिवोर्स ले सकते हैं। सेक्शन 13(2, इस सेक्शन में वाइफ को कुछ एडिशनल ग्राउंड्स दिए गए हैं, इसमें सिर्फ वाइफ ही ले सकती है इन ग्राउंड्स के बेसिस पे डिवोर्स। और सेक्शन 13 बी ये होता है म्यूचुअल कंसेंट से डिवोर्स लेंगे दोनों लोग, दोनों हस्बैंड वाइफ अपने म्यूचुअल आपसी सहमति से डिवोर्स ले रहे हैं, सेपरेट हो रहे हैं। तो सबसे पहले हम लोग इस वीडियो में पढ़ेंगे सेक्शन 13(1 की क्या ग्राउंड्स हैं जिनके बेसिस पे दोनों हस्बैंड वाइफ एक दूसरे से डिवोर्स ले सकते हैं, सेपरेट हो सकते हैं।
तो सबसे पहला जो ग्राउंड है वो है एडल्ट्री। एडल्ट्री एक ऐसा ग्राउंड है जिन, जिसके बेसिस पर ले सकते हैं। और एडल्ट्री का मतलब होता है कि जो दोनों हस्बैंड वाइफ हैं, दोनों अब उस मैरिज के बाहर जाके किसी थर्ड पर्सन के साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स में इन्वॉल्व होते हैं और ये जो इन्वॉल्वमेंट होगा ये विलफुल होना चाहिए। इसमें रेप वगैरह काउंट नहीं किया जाएगा, इसमें विलफुल जो एक्ट होंगे उसको किया जाएगा। जोसेफ शाइन वर्सेस, एक second, Joseph Shine versus Union of India 2018 का केस है। इसमें एडल्ट्री के कुछ ग्राउंड्स को अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया गया, बोला गया कि ये क्राइम नहीं होगा, लेकिन ये स्टिल ग्राउंड है डिवोर्स लेने का। चंद्रा मोहिनी श्रीवास्तव वर्सेस अविनाश प्रसाद, इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि एडल्ट्री को ऐसे डायरेक्टली नहीं प्रूफ किया जाता है, इसको प्रूफ करने के लिए कुछ इनडायरेक्ट एविडेंसेस और सर्कमस्टांशियल एविडेंस होंगे, उन्हीं के बेसिस पे ही प्रूफ किया जा सकता है। ऐसे नहीं बोल सकते कि सामने वाले को बोल दिया कि एडल्ट्री में है, कैरेक्टर लेस है, तो ये कह देने से प्रूफ नहीं होता, इसको प्रूफ करना होता है और ये इनडायरेक्ट एविडेंस के ही थ्रू और सर्कमस्टांशियल एविडेंसेस के थ्रू ही प्रूफ हो सकता है। नेक्स्ट है क्रुएलिटी। हस्बैंड वाइफ दोनों एक दूसरे के ऊपर क्रुएलिटी कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ वाइफ के ऊपर ही क्रुएलिटी हो और हस्बैंड के ऊपर ही हो, दोनों क्रुएलिटी कर सकते हैं एक दूसरे के ऊपर और कोई ऐसा हो रहा है तो ये ग्राउंड है डिवोर्स के लिए। नेक्स्ट आता है कन्वर्जन। hindu marriage में अगर कोई भी हस्बैंड या वाइफ अपने रिलीजन के बाहर जाके अपना रिलीजन कन्वर्ट करवाते हैं, चेंज करते हैं, तो ये ग्राउंड है कि वो डिवोर्स फाइल कर सकते हैं। इसमें हस्बैंड वाइफ दोनों कर सकते हैं कि वाइफ अगर चेंज कर लेती है या हस्बैंड चेंज कर लेते हैं रिलीजन को। नेक्स्ट आता है अनसाउंडनेस ऑफ माइंड। अगर अनसाउंडनेस ऑफ माइंड है तो ये है सेक्शन थर्टीन वन में बताया गया है कि है, तो ये एक ग्राउंड है डिवोर्स फाइल करने का प्रोसेस। अगर कोई ऐसी बीमारी है, कोई ऐसा डिजीज़ है दोनों पार्टनर में से किसी भी एक को जो कि फैल सकता है या क्योरेबल नहीं है, तो ये ग्राउंड, ये भी ग्राउंड होता है कि सेपरेशन हो सकता है।
नेक्स्ट है वेनरल डिसीजेस। ये भी है कि कोई ऐसी फैलने वाली बीमारी है कि अगर साथ में रहेंगे कि वो डिजीज़ फैल सकती है कि एक पार्टनर से दूसरे पार्टनर, जैसे कि S T Ts, sexually transmitted diseases, अगर साथ में रहने से ये फैल सकता है डिजीजेस, तो ये भी एक ग्राउंड बनता है कि डिवोर्स लिया जा सकता है। नेक्स्ट आता है प्रीअज्यूम्ड डेथ। अगर हस्बैंड वाइफ दोनों में से कोई भी कहीं बाहर जाते हैं या कुछ ऐसा होता है कि वो मिसिंग होता है दोनों स्पाउ-, दोनों स्पाउसेस में से कोई भी एक, वो होता है सेवन इयर्स के लिए। अगर सेवन इयर्स के लिए उन, उनका पता नहीं चलता है कि कहाँ गायब हो गए, कहाँ मिसिंग हो गए, और पूरी खोज, खोज, खोजा जाता है, सब कुछ किया जाता है, लेकिन नहीं मिलते, तो ये भी एक ग्राउंड है कि डिवोर्स फाइल किया जा सकता है। बाईगैमी, ये आता है सेक्शन थर्टीन टू में, ये वाइफ के पास अवेलेबल होती है ये सारी, अ, बाईगैमी। ये कुछ एडिशनल ग्राउंड्स दिए गए हैं वाइफ को कि अगर बाईगैमी हो रहा है, हस्बैंड किसी और लेडी से शादी कर ले रहा है, कोको उनको वाइन ले आ रहे हैं, तो वाइफ फाइल कर सकती हैं डिवोर्स के लिए। कुछ और भी होते हैं जैसे कि रेप, रेप हो किया है हस्बैंड ने, ठीक है, या हस्बैंड जो है वो मेंटेनेंस नहीं दे पा रहे वाइफ को, तो ये ढेर ये कई होते हैं ग्राउंड्स जो वाइफ को कुछ एडिशनल ग्राउंड्स दिए गए हैं कि वो डिवोर्स फाइल कर सकती हैं। Thank you everyone for watching.